नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास भी एक पैन कार्ड है ना, तो आज की ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफी ज्यादा जरूरी होने वाली है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जी हाँ, क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का एक नया अपडेट आया था जिसमें 31 मार्च तक जिन भी लोगों के पैन कार्ड से उनका आधार कार्ड लिंक नहीं होगा, उन सभी लोगों का जो पैन कार्ड है वो रद्द कर दिया जाएगा, यानी बंद कर दिया जाएगा, उनका पैन कार्ड किसी भी काम का नहीं रह जाएगा। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फोन से चेक कर सकते हैं कि आपके पैन कार्ड से आपका आधार कार्ड लिंक है या फिर नहीं है। क्या पता पहले से ही आपके पैन कार्ड से आपका आधार कार्ड लिंक हो और आप फालतू में टेंशन ले रहे हो, समझ रहे हो ना। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, जरूरी वीडियो होने वाली है। और आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो आपके हजार रुपए भी बचवा सकती है। क्यों? क्योंकि भाई पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करने की जो पेनल्टी है, जो फीस है, वो हजार रुपए रखी गई है। तो बहुत ही ज्यादा जरूरी वीडियो होने वाली है, हो सके तो पूरा जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और फटाफट पूरा कंप्लीट प्रोसेस आप लोगों को बताते हैं।
तो इस वक्त आप लोग देख सकते हैं हम लोग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप सिंपली आपको वेबसाइट पर आने के बाद करना क्या है, यहाँ पर नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्विक लिंक्स का। जी हाँ, यहाँ पर मैंने टिक लगा दिया है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं क्विक लिंक्स पे आपको सेकंड नंबर का ही ऑप्शन मिलेगा लिंक आधार स्टेटस का। यहाँ ई वेरीफाई रिटर्न के बगल में लिंक आधार स्टेटस का एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हैं जो पेज है वो थोड़ा सा रिलोड होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लोडिंग जो है पूरी हो चुकी है। यहाँ पर हमारे सामने लिखा आ गया लिंक आधार स्टेटस। तो आपको सिंपली करना क्या है, ध्यान से सुनना, बिल्कुल आसान प्रोसेस है। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा आधार नंबर और पैन नंबर डालने का। तो आपको सिंपली यहाँ पर अपना पैन नंबर डालना है और यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है। चलिए मैं अपनी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ आ सके। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमने अपना पैन नंबर भी डाल दिया और आधार नंबर भी डाल दिया। ध्यान रहे दोनों ही नंबर आपको बिल्कुल सही फिल करना है, ऐसा नहीं आप गलत फिल कर दो, ठीक है जी। नंबर फिल करने के बाद आपको सिंपली नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा व्यू लिंक आधार स्टेटस का, ठीक है जी। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मैंने इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही यहाँ पर मेरे सामने आ चुका है your PAN is already, PAN number आ गया, link to given Aadhaar, Aadhaar number आ गया, लास्ट के टू डिजिट और फर्स्ट के टू डिजिट, ठीक है जी। तो यहाँ से हमें पता चल चुका है कि जो हमारा पैन कार्ड है वो पहले से ही हमारे आधार कार्ड के साथ लिंक है। आप लोग बिल्कुल क्लियर देख सकते हैं। अब बात करते हैं, ये तो हो गया कि भैया जिनका लिंक है उन्हें पता चल गया, अब जिनका लिंक नहीं है उन्हें क्या दिखेगा? तो भाई उनका यहाँ पर सिंपली दिखेगा कि नो रिकॉर्ड फाउंड दिखेगा, या तो फिर आपका पैन कार्ड जो है वो आधार कार्ड से लिंक नहीं है, मतलब इससे अलग ऑप्शन आए तो सोचो आपका लिंक है ही नहीं। बाकी अगर आपको पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करना है उसके ऊपर भी डिटेल में वीडियो बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।